So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली हैं, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे BHEL के साथ। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हमें दिए। स्टॉक में जैसा हमने कल इसके लेवल्स को डिस्कस किया था कि लेवल्स अगर देखें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा सपोर्ट शेयर जो है शो कर रहा है। इसका काफ़ी हद तक पॉजिटिव बेनिफिट आपको अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स मिलेगा। एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने को मिली। यहाँ पर अगर देखें कई बड़ी कंपनीज को BHEL की ओर से ऑर्डर्स दिए गए, उसका हमें बेनिफिट मिला। तो ऐसी मल्टीपल पॉइंट्स रहे हैं, जब मार्केट कंटिन्यूसली वन साइडेड होता है तब इनका बेनिफिट हमें मिल जाता है। एग्जैक्टली स्टॉक्स में आज वही हुआ। BHEL में वन साइडेड रैली आज हमने देखी, क्योंकि मार्केट वन साइडेड मोमेंटम बताता हुआ नजर आया। स्टॉक का जो इसका हाई है तीन सौ बाईस रुपये पचास पैसे का है, इसका जो आज का हाई है तीन सौ तेरह रुपये पचास पैसे का, यानी जो हाई है वो भी बिल्कुल यहाँ पर क्लोज है स्टॉक में, यानी नया हाई जो है जल्द ही अचीव होने वाला है। जो एक महीने में स्टॉक में जो फॉल देखने को हमें मिला, उस गिरावट से अगर देखें तो स्टॉक बिल्कुल यहाँ पर रिकवर कर चुका है। जो गिरावट आप देख सकते हो जो तीन जून को रही, उससे स्टॉक जो है पैंसठ रुपये रिकवर कर गया और गिरावट थी चौंसठ रुपये की। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्टॉक एक क्वालिटी वाला स्टॉक है, अगर इसमें बिकवाली होती भी है तो उतनी ही जल्दी इसमें रिकवरी भी आएगी। तो एग्जैक्टली आज वही हुआ, स्टॉक ने तीन सौ ग्यारह रुपये नब्बे पैसे के लेवल पे क्लोजिंग दी, चौदह रुपये पचहत्तर पैसे के अराउंड स्टॉक ने अच्छी तेजी बताई। 4.96% के बिहाफ पर ये शेयर आगे बढ़ा। पिछले पाँच दिनों से स्टॉक कंटिन्यू तेरह रुपये से भी ज़्यादा के रिटर्न्स यहाँ पर दे चुका है और आगे हमें और उम्मीद है कि स्टॉक में एक बड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं दूसरे शेयर्स की, जैसे हम बात करेंगे AMFI की। AMFI stock classification यहाँ पर अगर देखें इन्होंने BHEL को तो रखा ही है, साथ में छः और शेयर्स हैं जो आने वाले टाइम में अगर देखें लार्ज कैप बनने वाला है। लार्ज के जब लार्ज कैप पे कब बनेंगे, H two C Y twenty twenty four में अगर देखें जल्दी लार्ज कैप बनेंगे, ऐसा इनका मानना है। एक बड़ी रिपोर्ट है नोमा की ओर से भी। यहाँ पर अगर देखें based on the average market capitalisation for the uh, period spanning between January 1 Jan, uh, June 30, 2024, seven stock are expected to make cut into the large cap category. Uh, among them are two wheeler major Hero MotoCorp हो गया, स्टेट रन जो कंपनीज है जैसे BHEL हो गया, NHPC हो गया, तो ये शेयर्स जो है बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए लार्ज कैप कैटेगरीज में जाने वाले हैं H two C Y twenty twenty four में। तो यहाँ पर अगर देखिए कुछ बड़ी पॉजिटिव चीज़ें भी सामने आ रही है। स्टॉक का जो मार्केट कैप है 1.08 लाख करोड़ का है। ऑलरेडी अगर देखिए एक लार्ज कैप की कैटेगरी में इस शेयर को हम इंक्लूड कर सकते हैं। और स्टॉक में जो कंटिन्यूसली बढ़त रही है उसके पीछे के रीज़न जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं इसकी ओर से बड़े ऑर्डर्स दिए जा रहा है। जैसे वेल्सपुन स्पेशलिटी को यहाँ पर अगर देखें इनकी ओर से 117 करोड़ का ऑर्डर दिया गया। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें BHEL की ओर से ऑर्डर यहाँ पर दिया गया वेल्सपुन की ओर से। The company will supply seamless stainless steel boiler tubes NTPC Telkar. तो यहाँ पर अगर देखिए इनमें भी काफ़ी बड़ी चीज़ें रही, ये जो ऑर्डर दिया गया है उसकी ओर से जो है स्टॉक्स में एक बड़ी ग्रोथ नजर आई। तो इन पॉइंट्स के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हो। और BHEL में जो है वॉल्यूम तो काफ़ी तगड़ा ही है, वॉल्यूम मैं आगे बताऊंगा, बट उससे पहले जो लेवल्स हैं, लेवल्स काफ़ी हद तक आईएमपी हो जाते हैं, तो लेवल्स को हम डिस्कस करें तो कल हमने कुछ पॉइंट्स के बारे में डिस्कशन किया था। उन पॉइंट्स को हमने आ, कहा था कि स्टॉक में अगर ऊपर की ओर सस्टेन कर जाता है तो एक अच्छी रैली स्टॉक में यहाँ पर रहने वाली है। और बिल्कुल डाउन साइड की ओर से अगर देखें तो मैंने इस ट्रेड लाइन के बारे में कल ही आपको बताया कि ये ट्रेड लाइन हमारे लिए क्यों इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस ट्रेड लाइन के सपोर्ट के बारे में हम पहले देख लेते हैं। तो डाउन साइड की ओर से अगर देखें स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ये चीज़ हमने कल की वीडियो में कही थी। और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर देखें तो आ, कल के दिन जो है स्टॉक ने इसी ट्रेड लाइन पे रिवर्सल बताने की कोशिश की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखो स्टॉक में डाउन साइड की ओर से इस ट्रेड लाइन को काफ़ी हद तक सपोर्ट किया है। एक वी शेप रिकवरी हमने दो बार ऑलरेडी यहाँ पर देख ली और अगेन कल सपोर्ट लिया था तो अगेन आज भी वी शेप रिकवरी देख ली, तो इसीलिए हम इसमें पॉजिटिव थे। और 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर हम एक चीज़ पहले भी क्लियर कर चुके हैं कि ये स्टॉक जो है एक साइडवेज मोमेंटम बता रहा है और कहीं ना कहीं जो है एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल बना रहा है। एसेंडल टाइप ट्रायंगल कुछ इस टाइप का होता है और एग्जैक्टली आप देखोगे तो इसमें भी एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल ही देखने को हमें मिलते हैं। एग्जैक्टली अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे, वी शेप रिकवरी आई प्लस ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने सस्टेन किया, आफ्टर सस्टेन स्टॉक ने एक बड़ी रैली बताई। तो ये चीज़ें हमने कल डिस्कस की थी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में और एक कंफर्मेशन थे हमारे पास, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना है। इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न में डाउन साइड की ओर से बिल्कुल अगर आप देखोगे तो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, ऊपर से अगर आप देखोगे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, बिल्कुल एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे, रेजिस्टेंस फेस किया स्टॉक ने। ऊपर से भी अगर देखें स्ट्रेट लाइन से रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस किया। यहाँ पर इस मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस फेस करने के बाद आज भी डबल बॉटम इसने क्रिएट किया। जैसे ही ब्रेकआउट मिला स्टॉक ने वैसे ही एक बड़ी रैली यहाँ पर बता दी। एक बड़े रिटर्न्स यहाँ पर जो है इस पर्टिकुलर शेयर्स में हमें देखने को मिले और आगे भी उम्मीद है कि स्टॉक में एक ऐसे ही रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। जो लेवल्स के बारे में हमने डिस्कशन किया था लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमने इस लेवल के बारे में डिस्कशन किया था कि यहाँ पर मल्टीपल टाइम अगर देखें इस पर्टिकुलर जोन से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया और यहाँ से ही एक बड़ा फॉल देखने को हमें मिला।
एक बड़ी गिरावट यही पॉइंट से हमें देखने को मिली। ये चीज़ भी मैंने कही, उसके बाद साइडवेज रहा। फिर उसके बाद अगर देखें अगेन स्टॉक में गिरावट रही, फिर कल एक गिरावट यहाँ से नजर आई थी। अगेन यहाँ पर मैंने एक चीज़ कही थी कि यहाँ तक तो ये जाएगा ही जाएगा, बट अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में और बड़ी रैली आएगी। तो जल्द ही स्टॉक में अगर देखिए ऑल टाइम हाई टच हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो लेवल्स हैं वो लेवल ब्रेक हो चुके हैं। और जो गैप की हमने बात की थी, गैप तो हमें पहले से ही फील होता हुआ नज़र आ गया था, यहाँ पर फील कर दिया था इसने, फिर एक गिरावट आ गई थी, फिर उसके बाद यहाँ से गिरावट रही। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए जो ऊपर से जो रेजिस्टेंस ये ले रहा था मल्टीपल टाइम, ये ए वाला जोन है, क्योंकि इसी जोन से गिरावट आए थे, बड़े फॉल आए थे, तो ये लेवल जो है ब्रेक होना इंपॉर्टेंट था, तो ये लेवल ये ब्रेक कर चुका है। और ऑल टाइम हाई अगर देखा जाए तो इस लेवल के अराउंड इसका ऑल टाइम हाई है, तो यहाँ पर अगर ये सस्टेन करता है तो बिल्कुल अपने ऑल टाइम हाई के नियर ये ईजी तरीके से पहुँचेगा, ईजी तरीके से अपने ऑल टाइम हाई को ये टच करने वाला है। तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। और साथ ही अगर बड़े लेवल्स पे और एक बार आप ध्यान दें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक जो है इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे अब एक सपोर्ट शो कर रहा है। तो यहाँ पर बड़े लेवल पे भी अगर आप ध्यान दोगे तो बड़े लेवल पर भी एक असेंडल टाइप ट्रायंगल जो है बनाया इसने, सस्टेन करेगा और यहाँ से भी एक अच्छी ग्रोथ स्टॉक जो है इजी तरीके से बता सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। हालांकि जो इसका ऑल टाइम हाई है वो हाई काफ़ी बड़ा है, 389 तक इसे जाना होगा अपने ऑल टाइम हाई को टच करने के लिए। तो यहाँ पर बिल्कुल उसी रैली यहाँ पर वही चीज़ यहाँ पर ये दर्शा रहा है, स्टॉक साइडवेज रहा, ब्रेकआउट मिला और एक रैली, तो बिल्कुल अपने ऑल टाइम हाई को ये टच करेगा। प्योर प्राइस एक्शंस जो है BHEL में हमें देखने को मिलते हैं, तो इस पॉइंट के ऊपर आप ध्यान रखो। जल्द ही जो है स्टॉक में एक बड़ी रैली देखने को हमें मिलने वाली है, बड़े मोमेंटम्स जो है स्टॉक में हमें देखने को मिलने वाले हैं, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। अब BHEL में जैसे वॉल्यूम की मैंने बात की थी, वॉल्यूम भी स्टॉक में जो है काफ़ी अच्छा क्रिएट हो रहा है। वॉल्यूम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, 4 करोड़ के अराउंड तक अगर आप देखोगे तो स्टॉक में ट्रेड वैल्यू यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। हाई वॉल्यूम के साथ जो है स्टॉक में यहाँ पर एक बढ़त हमें देखने को मिलती है। तो 4 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला और बिल्कुल स्टॉक में अगर देखें इसी वॉल्यूम के बिहाफ पर शेयर में आगे भी ऐसे ही ट्रेडिंग हो सकती है। अब बात करते हैं एक BONUS SHARE की जिसका नाम है Alliance Integrated Metallic Limited. 90 rupees का ये शेयर है और आज तीन रुपये उनचास पैसे के अराउंड तक की एक अच्छी तेजी भी स्टॉक ने यहाँ पर बताई। और कंपनी की ओर से अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक बोनस के अनाउंसमेंट भी किए जा रहे हैं। टू एच टू वन का बोनस कंपनी की ओर से दिया गया और वही अगर देखिए 11 जुलाई 2024 एक्स बोनस डेट है इसकी। 11 जुलाई 2024 से पहले अगर आप स्टॉक को बाय कर लेते हो तो आपको एक शेयर के बदले दो बोनस के शेयर्स यहाँ पर मिलेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर BONUS SHARE मिलने वाला है, तो आप बिल्कुल खरीदारी यहाँ पर कर सकते हो।
तो स्टॉक का नाम भी आपको याद रखना है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस करना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर चेकआउट कर सकते हो। Thank you.